नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। chanakya niti Chanakya द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। chanakya एक महान ज्ञानी थे, जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए chanakya की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपके जीवन के किसी ना किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको गरुड़ पुराण के अनुसार भाग्यशाली पुरुषों के बारे में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, कहा जाता है कि जिन पुरुषों में होते हैं ये लक्षण, वो भाग्य के धनी होते हैं और भाग्यशाली पुरुषों की पहचान को लेकर शास्त्रों में ऐसी कई बातों का विवरण है जिससे हम अपना भाग्य जान सकते हैं। जी हाँ, अब तक आपने भाग्यशाली महिलाओं के बारे में खूब सुना होगा, लेकिन आज हम आपको भाग्यशाली पुरुषों के बारे में कुछ ऐसे लक्षण बताने जा रहे हैं जिनको जानकर आप पता लगा सकते हैं कि पुरुष भाग्यशाली है या नहीं। तो दोस्तों, आइए इस वीडियो के ज़रिए हम आपको इस बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, गरुड़ पुराण में कुछ ऐसी बातों का उल्लेख मिलता है जिससे ये पता लग सकता है कि कौन भाग्यशाली होता है और कौन नहीं। जी हाँ, गरुड़ पुराण में उल्लेखित उन्हीं बातों में से कुछ ऐसे लक्षण हम आपके लिए लेकर आए हैं जिससे आपको पता चल सकता है कि आप भाग्यशाली हैं या नहीं। अगर नहीं हैं तो आज से ही इन लक्षणों का पालन करना शुरू कर दें। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए जानते हैं गरुड़ पुराण के अनुसार ऐसे कौन से लक्षण हैं जो पुरुषों को भाग्य का धनी बनाते हैं। दोस्तों, नंबर एक पर बताया जाता है कि जो पुरुष अपने परिवार का ध्यान रखता है, साथ ही मित्रों या परिवार के साथ हमेशा संपर्क में रहता है, ऐसे पुरुष भाग्य के धनी होते हैं। दोस्तों, ऐसा पुरुष जो एक बेहतर श्रोता हो, यानी उसे बोलने से ज़्यादा सुनने में दिलचस्पी हो, ऐसे पुरुषों का वैवाहिक जीवन सफल और सुखी रहता है। दोस्तों, तीसरी बात बताई जाती है कि जो पुरुष अपनी निजी बातें किसी के सामने उजागर नहीं करता है, वो भाग्य का धनी होता है, क्योंकि शास्त्रों के मुताबिक निजी बातों को गोपनीय रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। दोस्तों, चौथी बात बताई जाती है कि जो पुरुष खुद की तारीफ नहीं करते वो भाग्यशाली होते हैं, क्योंकि शास्त्रों में खुद की तारीफ करना अहंकार माना जाता है।
दोस्तों, आपको बता दें, जो पुरुष सभी का आदर करता है उस पर भगवान की कृपा हमेशा बनी रहती है। साथ ही उसमें किसी को लेकर कोई भी बुरा ख्याल नहीं होता है। दोस्तों, कहते हैं जो व्यक्ति धर्म की राह पर चलकर धन कमाता है, यानी किसी भी तरह का पाप करके या गलत ढंग से पैसा नहीं कमाता है, ऐसे लोग भाग्य के बहुत धनी माने जाते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, जो पुरुष अपनी लाइफ में हमेशा खुश रहता है, यानी जो उसके पास है उसमें संतुष्ट रहता है, वो बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली होता है। दोस्तों, हम अंत में आपको बताते हैं कि शास्त्रों के मुताबिक जो पुरुष सुबह उठकर व्यायाम करता है उसकी लाइफ हमेशा खुशहाल रहती है। साथ ही सुबह उठने से भगवान की कृपा भी उस पर बरसती है। तो दोस्तों, ये कुछ टिप्स थे, ये आठ बातें थी भाग्यशाली पुरुषों के बारे में। गरुड़ पुराण में बताया गया है कि ये लक्षण वाले पुरुष भाग्यशाली माने जाते हैं। तो अगर आपके अंदर ये लक्षण मौजूद हैं तो आप बहुत ही भाग्यशाली हैं, और अगर आपके अंदर ये लक्षण नहीं हैं तो कृपया इन लक्षणों को लाने की कोशिश ज़रूर करिएगा। दोस्तों, NTV MOTIVATION के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.